जय हिंद दोस्तों, मैं हूं शुभेंद्र सिंह। स्वागत है आपका INDIAN PALMISTRY&ASTROLOGY channel में। आज हम आपको इस वाले पाम में ये सिखाएंगे, सबसे पहले तो आप कैसे देखोगे कि आपको जॉब करना चाहिए, बिजनेस करना चाहिए। दूसरा, इनके पाम में काफ़ी अच्छे अच्छे शुभ साइन है, तो पूरा डिटेल से इनका पाम देखेंगे। एक बार चलिए इनका हम जो प्रश्न है, मुख्य प्रश्न, उसको देख लेते हैं। यहाँ पे अगर आप देखोगे ना तो ये देखिए बिजनेस की लाइन भी इनके में काफ़ी अच्छी है। भाग्य रेखा पर इतना बड़ा सा यव का साइन है, तो इसका क्या मतलब होगा। साथ में इनको कौन सी फील्ड में जाना चाहिए। उसके बाद में माइंड लाइन अचानक से अगर कोन बनाते हुए ऐसे चले जाती है, ये इसका क्या मतलब होता है अगर अचानक से कोन बनता है। तो चलिए एक बार इनके प्रश्न देख लेते हैं। देखिए इनका जो सबसे पहला क्वेश्चन है, लिखा है क्या मैं सरकारी governmentjob लग सकती है, specially in banking insurance sector में, रेलवे में, क्योंकि मैं इनकी तैयारी कर रहा हूँ। तो देखिए ये जॉब वाला प्रश्न हम इनका सबसे पहले लेंगे कि इनका governmentjob लगता है या कितने क्या हमारे पास में चांसेस रहेंगे। उसके बाद में है अगर जॉब लग सकती है तो कब तक लगेगी, जी बिल्कुल ये भी हम बताएंगे। उसके बाद में है और मेरा एक जॉब होने की बात है गवर्नमेंट सेक्टर में कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पर डाटा एंट्री ऑपरेटर में, आ, क्या अभी के लिए ये जॉब हो सकता है, कुछ मंथ्स के अंदर मिल सकता है ये जॉब। उसके बाद में है और आगे मतलब फ्यूचर में क्या मैं अच्छा धन दौलत कमा पाऊँगा, ये वाला जो प्रश्न है इसको भी हम सबसे पहले उठाएंगे। और उसके बाद में इनका प्रश्न है अभी थोड़ा ज़्यादा मानसिक तनाव है, उसके लिए कुछ बताइएगा। अब अगर आप इनका पाम देखेंगे, जो इनका पाम बन रही है ये काफ़ी बड़ी पाम है। यहाँ से अगर मैं टोटल इनका शेप ड्रॉ कर दूँ तो एक बड़ी पाम है। बड़ी पाम वाले देखिए ज़िंदगी में अपनी इनको सक्सेस बहुत मिलता है, बड़ा सक्सेस मिलता है। दूसरा, ये बिज़नेस भी कर सकते हैं, जॉब तो कर ही सकते हैं, साथ में बिज़नेस भी कर सकते हैं, बिज़नेस के लिए भी ये जा सकते हैं। अब इन्होंने सरकारी क्षेत्र के लिए पूछा है, तो सरकारी क्षेत्र के लिए हमें क्या चाहिए होता है, सबसे पहले तो हमें माइंड लाइन स्पष्ट चाहिए होती है। अगर आप माइंड लाइन देखेंगे, इनकी माइंड लाइन ठीक है, जैसी सरकारी नौकरी वालों की चाहिए होती है वैसी ही है, बिल्कुल सीधी है। उसके बाद में एक ऐसे कोन बन रहा है, ऐसे जैसे दो रेखाएं ऐसे चली जाती है ना, ये क्या बताता है, ये बिल्कुल क्लियर कट इंडिकेशन है लाइफ में आपको एक बार लॉस होगा, किसी भी तरीके का लॉस हो, आपको फाइनेंशियली लॉस हो सकती है। अब कैसा लॉस होगा ये भी बता देते हैं। जैसे मान लीजिए सरकारी क्षेत्र में आपने घूस दे करके काम करवाया या घूस दे करके आपने जॉब लेने की कोशिश की, तो पता चल रहा है आगे जॉब में जो जांच वगैरह होती है वो हो गई और आप बाहर निकाल दिए गए। तो उस तरीके से, या तो फिर खुद का कोई गलत इन्वेस्टमेंट, कोई बहुत भारी इन्वेस्टमेंट अगर आप गलत जगह पे कर दें तो वो भी दिखाता। तो ये इसीलिए आपको अभी से सचेत रहना, अगर आप कोई भी लाइफ में अपने काम करने जाते हैं तो वहाँ के लिए आपको पूरी की पूरी जाँच पड़ताल अपने आप करनी, किसी पर भरोसा नहीं करना, अपने आप करना। क्यों, कभी भी ऐसा कौन बनता है ना, ऐसे लोगों को लाइफ में एक बार लॉस होता है। तो डाटा एंट्री ऑपरेटर की जो आपको जॉब मिलने वाली है, अगर उसमें घूस वगैरह को देने वाला काम हो तो उसमें मत जाना, ठीक है। और दूसरा, आप आपके लिए कौन सी जॉब अच्छी रहेगी, किस तरीके की जॉब आपके लिए बेटर रहेगी, इसको हम लोग पहले डिस्कस कर लेते हैं। सबसे पहले इनके पाम का क्वालिटी देख लें, तो मैंने आपको पहले बता चुका हूँ काफ़ी बड़ी पाम है। बड़ी पाम है तो ज़िंदगी में इनको सक्सेस बड़ा मिलेगा। दूसरा, ये मेंटल वर्क करना ज़्यादा पसंद करेंगे। हैवी पाम जब होता है, ऐसे लोग बैठ करके मेंटल काम करना, कुर्सी वाली जो जॉब होती है इन लोगों को ज़्यादा अच्छी लगती है।
तो एक तो हमें आपकी क्वालिटी ये समझ में आई, आप कुर्सी वाली जॉब चाहते हैं, ठीक है। अब जरा हम आपकी पर्सनैलिटी देख लेते हैं, क्या आपको उस तरीके की आपके अंदर काबिलियत है कि आपको जॉब मिलेगी या नहीं मिलेगी। तो अगर यहाँ से हम इनके लॉजिक पार्ट और विल पावर वाले पार्ट को डिवाइड करें तो ये होती है हमारी विल पावर वाली पार्ट, ठीक है ना, इसको कहते हैं विल पावर की पार्ट। और ये वाली जो हमारी पार्ट रही थी ना, इसको बोलते हैं लॉजिक वाली पार्ट। अब अगर आप देखोगे तो दोनों ही लगभग इक्वली डिवाइडेड हैं, चाहे ये देख लो चाहे ये देख लो। तो ये मेंटल वर्क भी कर सकते हैं, वक्त पड़ने पर ये फिजिकल वर्क भी कर सकते हैं, या तो किसी बॉस के अंडर में काम कर सकते हैं या तो फिर ये खुद भी किसी दूसरों से भी काम करवा सकते हैं। अब अगर हम यहाँ से बात करें तो इनको थोड़ा सा धन संचय करने में अपनी लाइफ में ज़्यादा ध्यान देना चाहिए। क्यों? बहुत सारे लोग देखिए इतना ही बता देते हैं, सिर्फ मैं आपको थोड़ा समझाने की कोशिश करता हूँ। ऐसे बना देंगे, यहाँ पे कहेंगे देखिए दो रेखाएं हैं इस तरीके से, यव का साइन है तो ये बहुत अच्छा होता है दौलत के लिए, धन दौलत के लिए, लेकिन लेकिन ऐसा नहीं होता है, ये गलत है। यव का साइन बहुत मैटर करता है कैसे बन रहा है। यहाँ पर अगर आप देखोगे तो एक रेखा ऐसी है, ठीक है, एक बात इतना आया आपको समझ में। उसके बाद अगर आप देखोगे तो एक रेखा ऐसे चल रहा है, ठीक है, ये इतना जा रहा है। इसके बाद में क्या है, एक रेखा इसमें से ऐसे नीचे निकल के जा रहा है, तो ये खंडित है, यहाँ पर से ये जुड़ा हुआ नहीं है। फिर भी दो रेखाएं बन रही तो ये बताती हैं कि इनके पास में पैसा ज़िंदगी में रहेगा, पैसा अच्छा कमाएंगे, लेकिन क्या होगा कि इनका खर्च भी होगा। ऐसे लोगों के पास में जो पैसे होती है ना, वो खर्च भी ज़्यादा होती रहती है। या अगर कोई भी एक रेखा नीचे इसमें से निकल के आती है, बिल्कुल नीचे जाने लगे, तो ये भी लाइफ में एक बार लॉस को ही दिखाती है कि कोई ना कोई इनको लॉस इनके खुद के कारण की वजह से हो सकता है। तो उसके लिए आपको सचेत रहना। दूसरा, लाइफ में पैसे बचाने के लिए आपको ज़्यादा प्रयास करना है। पैसे अगर आप अपने पास रखोगे तो धीरे धीरे खर्च होने लगेंगे, तो उसको कहीं ना कहीं आप इन्वेस्ट कर दीजिएगा, तो वहाँ से आपको लाभ होगा। तो अगर हम अंगूठा देखें तो सरकारी क्षेत्र वाले अंगूठा आपको देखने के लिए मिलेगा, या तो फिर इस तरीके का अंगूठा है जो कि बिजनेसमैन वालों का होता है। अंगूठा अगर पीछे से फ्लेक्सिबल हो इस तरीके से, जैसे ना ये ऐसे जा रहा है, तो फ्लेक्सिबल अंगूठा क्या होता है, बिजनेसमैन वाले भी फ्लेक्सिबल होते हैं, नेचर के होते हैं, हर इंसान से उनको काम कराना पड़ता है, उनकी भी बन जाती है। साथ में सरकारी क्षेत्र वाले भी कुछ ऐसे ही होते हैं जिनको हर इंसान से काम पड़ता रहता है या हर इंसान का उनको खुद ही काम करना पड़ता है। तो अगर आप देखेंगे तो अंगूठा सशक्त है, साथ में इनकी नेचर थोड़ी डोमिनेटिंग भी रहेगी। ये चाहेंगे कि फैमिली में इनकी थोड़ी सी चले या इनकी जो राय वगैरह है उसको लोग माने। तो अंगूठे से देखकर कह सकते हैं कि इनकी डॉटा जो डाटा ऑपरेटिंग की जॉब करना चाह रहे हैं उसको ज्वाइन कर लो। उसको ज्वाइन कर लोगे तो हो सकता है आगे उसी में ही आपका परमानेंट हो जाए। अब मैंने ऐसा क्यों कहा, इस बात को ध्यान दीजिएगा। सबसे पहले अगर मैं आपकी भाग्य रेखा को देखूं तो ऐसे जा रही है, यहाँ पे फिश का साइन है, इसको अभी मैं कंसीडर नहीं कर रहा हूँ, ऐसे मान लो जा रही है, ठीक है ना। ये सिंपल से ऐसा जाती हुई यहाँ पर आकर रुक गई है। सरकारी क्षेत्र वालों की भाग्य रेखा ऐसी ही होती है, एक स्थान से निकलते हुए सीधा शनि पर जाती है, तो ये बिल्कुल ठीक वैसी ही भाग्य रेखा है। यहाँ पर से अगर आप देखोगे तो दो रेखाएं हैं। अब आपके मन में एक प्रश्न आना चाहिए, तुरंत उठना चाहिए, तुरंत अगर आपके मन में कोई भी डाउट होता ना तो तुरंत क्वेश्चन जरूर कीजिए, भले कमेंट सेक्शन में पूछिए, लेकिन क्वेश्चन जरूर करना चाहिए आपको। यहाँ से अगर आप देखो ना तो दो रेखाएं हैं। अब इसका क्या मतलब होगी, अगर ये दो रेखाएं यहाँ से चल रही हैं, आप अगर देखोगे ना तो एक रेखा ये जा रही, एक रेखा इसमें से ये जा रही और एक रेखा तीसरी भी छोटी सी निकल रही। तो ये क्या बताता है, ये बताता है जैसे ही इनका आयु 42 43 आएगा तो वहाँ से मल्टीपल इनकम ऑफ सोर्स कह लीजिए, या तो फिर एक से अधिक सोर्स से ऐसे लोग पैसा कमा लेते हैं, या एक से अधिक सोर्स जो होते हैं पैसों के बना लेते हैं। तो ये भी एक अच्छा इंडिकेशन है। लेकिन जो इनकी मुख्य भाग्य रेखा है, ठीक है ना, इसमें कंफ्यूज मत होना, समझाते हैं आपको थोड़ा सा। देखिए ये है इनकी मुख्य भाग्य रेखा, ये वाली, ये है इनकी यहाँ से यहाँ तक जा रही है। तो भाग्य रेखा भी इनको पूरा सपोर्ट कर रही है कि इनकी जो सरकारी क्षेत्र वाला जो काम है इनका हो जाएगा। दूसरा, अब यहाँ पर एक निगेटिव साइन है, सूर्य की उंगली पर अगर तिल का निशान हो, बहुत सारे लोग देखिए आपको बताएंगे ये समाज में मान सम्मान देता है, लेकिन होता इसका उल्टा है। ये क्या काम करता है, या तो आपको एक बार मान हानि करवा दे, दोस्तों के द्वारा करवा दे, समाज में किसी ना किसी चीज़ के द्वारा करवा दे। ज़्यादातर कॉलेज या टीनेज के उम्र में ऐसा हो जाता है अगर नीचे की ओर हो। और क्या होता है, जॉब में एक बार प्रॉब्लम क्रिएट हो सकता है, किसी भी तरीके का प्रॉब्लम, तो उससे भी आपको थोड़ा सचेत रहना है। लीगल डॉक्यूमेंट पर साइन करते वक्त बहुत ध्यान रखना है। अब एक बात आपको हम और बता देते हैं, आपने पूछा था धन संपत्ति आप अच्छी बना पाओगे या नहीं बना पाओगे, तो देखिए ये आप कैसे देखोगे। मान लो किसी का हाथ है, सबसे पहले इनका हाथ देख लो, कलर देख लीजिए आप, ये जो हाथ है ना पिंक कलर का हाथ है। पिंक कलर का अगर कभी भी पाम होता है ना तो ऐसा पाम धन को अट्रैक्ट करने वाला होता है। ऐसे लोगों के हाथ में लक्ष्मी रहता है, हाथ भी बहुत बड़ा है, तो अपनी लाइफ में पैसे अच्छे कमाएंगे और साथ में इनकी भाग्य रेखा भी पूरे सपोर्ट में है। तो एक बार जैसे ही कमाना शुरू करेंगे तो, तो इनकी इनकम ऑटोमेटिक ये लाखों में अपने आप पहुँचा देंगे। क्यों पहुँचा देंगे? इनका जो मस्तिष्क रेखा कभी भी ऐसे नीचे गिरता है तो ऐसे लोग क्रिएटिव भी बहुत होते हैं, सोचते बहुत ज़्यादा है, लॉस करवा बैठते हैं एक बार, वो बात अलग है, लेकिन इनका एक फ़ायदा भी होता है। क्यों फ़ायदा होता है आपको मैं बताता हूँ। कभी भी जो कोन बनता है ना, ये इस तरीके से कोन जा रहा है, अब आप इसको कोन को अगर मैं ड्रॉ कर दूँ तो ये सूर्य क्षेत्र पर चला जाएगा इस तरीके से। तो सूर्य क्या होता है, नेम फेम भी दे देता है। जब आप पैसे अच्छे कमाओगे तो समाज में आपकी रुतबा जो है अच्छी अपने आप बन जाएगी। अब आपने पूछा था मेरे पास में धन कैसा रहेगा, इस प्रश्न का उत्तर भी मैं अभी यहीं पे देता हूँ। देखिए ये रही इनकी भाग्य रेखा, ठीक है। अब ये रही इनकी माइंड लाइन, ठीक है। इसके बाद में एक ये स्वास्थ्य रेखा इनकी ऐसे जा रही भाग्य रेखा से निकल के, तो इसने क्या किया है, ये जो तीन कोऑर्डिनेट होते हैं इसको धन का त्रिभुज बोलते हैं। धन का त्रिभुज है, बिल्कुल कंफर्म धन का त्रिभुज है, साथ में कहीं पर से ओपन नहीं है ये। अभी मैं आपको जूम करके भी दिखा दूंगा जिससे आप श्योर हो सकें। तो ये दिखाता है इनकी ज़िंदगी में जितना इच्छा है सब पूरा हो जाएगा, साथ में धन ये बहुत अच्छा कमा पाएंगे। अब अगर मैं इसको थोड़ा जूम कर दूँ तो अब आप देख लीजिए ये कहीं पर से ओपन नहीं है। एक तो यहाँ पर से टच हो रहा है, यहाँ पर से भी टच दिखेगा, यहाँ पर से भी टच दिखेगा। ऐसा ही हमें चाहिए होता, कहीं पर से ओपन होती ना तो वो खंडित होता है, वो कंप्लीट धन त्रिभुज नहीं माना जाता है। अब एक बात और यहाँ पे नोटिस कीजिएगा, जो इनका ये सूर्य है, यहाँ से सूर्य से अगर आप देखोगे तो सूर्य से एक पतली सी रेखा निकल के ऐसे आ रही है। मैं थोड़ा सा जूम कर देता हूँ तो ये भी दिखाता है अपनी लाइफ में कुछ ना कुछ ऐसा करेंगे, या तो फिर सरकारी क्षेत्र में अच्छे पद पर जाएंगे जहाँ पे इनके अंडर में लोग या तो काम करेंगे या तो फिर समाज में अच्छी पद और प्रतिष्ठा ऐसे लोगों को जरूर मिलती है। साथ में ऐसे लोगों की आगे जा करके बड़े बड़े लोगों से जान पहचान भी हो जाती है। अब जरा इनके ओवरऑल पाम की बात कर लेते हैं और धीरे धीरे करके इनकी सभी रेखाओं का आंसर देंगे और इसी में ही इनके सभी प्रश्नों के भी जवाब देंगे। सबसे पहले स्टार्ट करेंगे इनकी फिंगर्स से। अगर आप पाम के कंपैरिजन में इनकी फिंगर्स को देखोगे ना तो फिंगर्स आपको थोड़ी सी छोटी दिखाई देंगी। देखिए ये क्या बताता है, पाम के कंपैरिजन में अगर आपको कभी भी फिंगर छोटी दिखे यानी कि स्मॉल है फिंगर, तो ये दिखाता है ये है इनके टोटल लेंथ की पाम। ये जो है ये बताता है कि इनके लाइफ में जल्दबाजी में निर्णय लेंगे, जल्दबाजी में निर्णय लेने की इनको आदत है और उसमें इनका नुकसान भी होगा।
तो कभी भी लाइफ में जल्दबाजी में डिसीज़न आपको नहीं लेना है, सोचिए समझिए, आराम से चीज़ को समझिए, उसके बाद में आप निर्णय लीजिएगा तो वहाँ से आपको फ़ायदा होगा। ऐसे लोग क्विक डिसीज़न ले सकते हैं। अभी एक अच्छाई भी होती है और एक बुराई भी होती है। क्विक डिसीज़न लेना, तुरंत निर्णय लेना हर बार अच्छा नहीं होता, स्पेशली अगर यहाँ पर तिल का निशान हो, किसी भी उंगली पे तिल का निशान हो, उंगलियाँ छोटी हो जाएँ तो ऐसे लोगों को क्विक डिसीज़न अच्छा नहीं, फलित नहीं होता है। अब अगर हम यहाँ से बृहस्पति की बात करें तो यहाँ पर आपको बहुत सारी निगेटिव रेखा दिखेगी। तो आपके मन में प्रश्न आना चाहिए इसका मतलब क्या होगी। इसका मतलब ये होगी आप अपनी लाइफ में किसी के साथ कितना अच्छा करो, चाहे भाई बहन हो, चाहे माता पिता हो, चाहे आपके फ्रेंड्स हों, कोई भी हो, वो उसी वक्त तक आपका साथ देंगे जब तक कि कुछ बुरा ना हो जाए। जैसे ही कुछ बुरा होता है तो उसका क्रेडिट आपको ज़रूर मिलेगा कि ये आप ही हैं, आप ही के कारण हुआ है, दूसरा कोई नहीं है। तो इससे क्या होता है, ये आपको काम का क्रेडिट नहीं लेने देगा, साथ में आपको अच्छा किए हुए अच्छाई के बल पर भी बुराई देता है या ताने मिलते हैं ऐसे लोगों को। तो इसके लिए थोड़ा सा तैयार रहिएगा। यहाँ पे देखोगे तो एक गैप है, आपके मन में प्रश्न आना चाहिए इस गैप का क्या मतलब होता है। ऐसे लोग जिद्दी होते हैं और थोड़ा सा ऐसे लोगों के लाइफ में जैसे आपकी उम्र तीस पहुँचेगी ना, तीस इकतीस पहुँचेगी, तो आपकी ज़िंदगी में खर्चे जो होंगे वो भी आपके धीरे धीरे करके बढ़ जाएंगे। अब अगर आप बृहस्पति की फिंगर को देखोगे तो क्लॉक है, थोड़ी सी टेढ़ी है, तो ये क्या बताता है, इनके अंदर लीडरशिप क्वालिटी अच्छा रहेगा, दूसरों से काम अच्छी तरीके से करा पाएंगे। अब अगर हम इनके सैटर्न की बात करें तो ये फिंगर भी आपको थोड़ी सी टेढ़ी दिखेगी, तो ये क्या बताती है, देखिए सैटर्न का अगर फिंगर टेढ़ा हो जाए, हल्का टेढ़ा, तो पेट से संबंधित कभी कभार इनको प्रॉब्लम रहेगा और कोई भी अगर काम करने जाते हैं तो उसमें हल्के से अड़ंगे आते हैं। अब अगर हम सूर्य की बात करें तो यहाँ पर भी सेकंड पोर पे आपको कुछ निगेटिव रेखाएं दिखाई दे रही होंगी स्पष्ट तरीके से, ठीक है। ये क्या बताता है, ये बताता है कि इनके विरोधी भी हैं, साथ में ऐसे लोगों को ऑफिस पॉलिटिक्स का सामना करना पड़ता है। सामने तो कुछ नहीं बोलेंगे, लेकिन जैसे जैसे इनकी ग्रोथ होगी, उन्नति होगी, तो ऑफिस पॉलिटिक्स वाले या पीछे से जो लोग टांग खींचते हैं वो आप अपने आप महसूस करोगे इस चीज़ को। तो इसीलिए मैं आपको थोड़ा सा सूर्य का उपाय करवाऊंगा। अगर आप सूर्य की फिंगर देखोगे तो बिल्कुल स्ट्रेट है। अब ये क्या बताती है, लाइफ में इनको पैसों से ज़्यादा इज्जत प्यारी होगी। जहाँ पर इनको इज्जत नहीं मिलेगी ये पैसे को लात मार कर चले आएंगे, पैसा ही इनके लिए सब कुछ नहीं होगा लाइफ में। अब अगर हम यहाँ से लिटिल फिंगर की बात करें तो यहाँ पर आपको बहुत सारी छोटी छोटी निगेटिव रेखा दिखाई दे रही होगी। आपके मन में तुरंत प्रश्न आना चाहिए। मैं हमेशा कहता हूँ कोई भी रेखा के बारे में अगर आप जानना चाहते हैं तो तुरंत प्रश्न कीजिए अपने आप से और सामने वाले से भी जो बता रहा है। यहाँ पे भी कुछ निगेटिव रेखा है, ये बताता है कि इनके घर में वास्तु दोष है या अननेसेसरी चीज़ें ज़्यादा हैं जिनका आप यूज़ नहीं करते हो, बस भरी हुई रखी हैं और उनका कोई यूज़ नहीं है। इसीलिए अपने घर का उत्तर का कोना साफ़ कीजिए और पश्चिम का, दोनों कोने आप साफ़ करेंगे। अब अगर यहाँ से देखेंगे तो छोटी फिंगर जो है थोड़ी सी क्लॉक है, थोड़ी सी मतलब टेढ़ी आपको नज़र आ रही होगी। तो ऐसे लोग किसी भी काम में जल्दी एक्सपर्ट बन जाते हैं। तो ये अच्छे और सफल बिजनेसमैन की भी निशानी है। अगर आप बिजनेस करना चाहते हो तो बिजनेस में भी आप जा सकते हैं। अब बात करेंगे इनके पर्वतों की। सबसे पहले तो बुध से स्टार्ट करेंगे। अगर आप बुध पर्वत को देखेंगे तो बुध के पास में इस तरीके से कई सारी रेखाएं, ये क्या बताती है, ये कम्युनिकेशन इनका अच्छा रहेगा, अपनी बात को लोगों तक पहुंचा भी पाएंगे। यहाँ से अगर आप मैं आपको बताऊं तो ये देखिए, ये वाली फिंगर भी यहाँ तक आ रही है, तो कम्युनिकेशन में इनको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। अपोजिट जेंडर के सामने भी ऐसे लोग शर्माते नहीं हैं। बुध में कोई दिक्कत नहीं, बुध ठीक है। इतना सारा जब रेखा हो ना तो लिक्विड मनी का प्रॉब्लम नहीं होता है। आपके पास पैसा हो ना हो डजेंट मैटर, लेकिन आपका काम कभी पैसों की वजह से नहीं रुकेगा। और ज़िंदगी में पैसे आप अच्छे कमाएंगे, साथ में आप लोगों की हेल्प भी करोगे। इतना सारा रेखा हो ना तो ऐसे लोग बहुत सारे एनजीओ से जुड़े होते हैं, मानवता की सेवा भी करते हैं, तो ये भी एक बहुत ही क्लियर कट इंडिकेशन है। अब अगर हम बात करें इनके सूर्य क्षेत्र की, तो सूर्य पर आपको कई सारी रेखाएं नज़र आ रही होंगी। अब एक एक करके इसका मतलब समझते जाइएगा। पहली बात तो यहाँ से एक रेखा आ रही है, ठीक है, एक रेखा यहाँ से आ रही है, ध्यान दीजिएगा, एक यहाँ से आ रही है, एक यहीं से फिर से जा रही है। तो यहाँ पर हल्का सा क्रॉस जैसा आपको स्थिति देखने के लिए मिलेगा। ये क्या बताता है? ये बताता है ये अपने में कभी कभार कंफ्यूज हो जाएंगे खुद के लिए गए डिसीजन में कि अब आगे इसको कैसे करना है, तो इसीलिए सूर्य का थोड़ा सा आपके लिए उपाय ज़रूरी है। यहाँ से कभी भी अगर सूर्य की तरफ रेखा जाती है तो आपने जो बोला था ना अकाउंट्स में जाना चाहते हैं, रेलवे में जाना चाहते हैं, अकाउंट्स का तो हम यहाँ से देख लेते हैं, अभी रेलवे का हम आपको बता देंगे यहाँ से देख के। तो अकाउंट्स में आप जा सकते हो, अकाउंट हो गया, बैंकिंग हो गया, या किसी एमएनसी टाइप की कंपनी होती है उसमें भी आप अच्छा अकाउंट्स या बैंकिंग का काम कर सकते हो, वहाँ पर भी आपको अच्छा लाभ मिलेगा। क्या करना है, जॉब अलर्ट डॉट कॉम हो गया, बहुत सारी प्राइवेट साइट्स होती हैं, वहाँ पर रेज्यूमे अपना अपलोड करना, वो आपका टेस्ट लेंगे, इंटरव्यू लेंगे, एच आर राउंड लेंगे, फिर आपका साइकोलॉजिकल टेस्ट लेंगे और वहाँ पर आपको जॉब पर रख लेंगे इंटरव्यू के बाद में, ठीक है ना। तो वहाँ पर भी ट्राई करना, एमएनसी में भी बहुत अच्छा जॉब लगता है। अब अगर आप यहाँ पे देखोगे तो एक त्रिकोण का स्थिति आपको इस तरीके से नज़र आ रहा होगा, ये देखोगे ना तो आपको ये त्रिकोण दिखेगा यहाँ पर। ये क्या बताता है? ये बताता है कि अपने कार्य क्षेत्र में बहुत फेमस हो जाएंगे, फेमस हो जाएंगे, इनको लाभ भी बहुत अच्छा खासा देखने के लिए मिलेगा। साथ में एज अ ब्रांड के रूप में निकल करके आते हैं। अगर यहाँ पे फिश हो, ट्रायंगल हो तो बहुत अच्छी साइन होती है। घर से दूर अगर ये थोड़ा तैयारी कर रहे हो तो ज़्यादा बेटर है, वहाँ पर आपके सफल होने के चांसेस ज़्यादा रहेंगे। अब अगर मैं यहाँ से देखूँ तो एक रेखा आपको इस तरीके से नज़र आ रही होगी, एक इस तरीके से आ रही होगी। ये देखिए क्या बताता है, इधर से अगर कोई रेखा है ऑटोमेटिक आपका जो जॉब लगेगा ना वो घर से काफ़ी दूर लगेगा। दूसरा, इस तरीके से आपको कई रेखाएं और भी नज़र आ रही होंगी। ये ये क्या बताता, अगर एक रेखा मान लो ऐसे होती, वो मुझे ज़्यादा देख करके खुशी होती, कुछ इस तरीके से हैं तो अच्छी हैं। नॉलेज रेखा है तो एक से अधिक फील्ड्स का आपको नॉलेज होगा। साथ में एक रेखा ऐसे अनदर इस तरीके से आ रही है तो ये क्या बताती है, एक बार जॉब में या प्रोफेशन में चेंजिंग होता है या तो फिर उसी जॉब में पोस्ट चेंज हो जाता है। कभी भी सूर्य रेखा में ओवरलैपिंग मिले तो एक बार लाइफ में होता है। अब अगर मैं आपको यहाँ से दिखाऊं तो इनके हाथ में लूप ऑफ सीरियसनेस है, साथ में यहाँ पे दो रेखाएं हैं, दो नॉलेज रेखाएं हैं। तो ये दिखाता है एक से अधिक या तरीके की इनके पास में एजुकेशन होगी या तो फिर मल्टी टैलेंटेड होते हैं, कई सारे कामों को एक साथ कर सकते हैं। सैटर्न की बात करेंगे, यहाँ पर आपको एपेक्स का साइन नज़र आएगा। तो टाइम टू टाइम क्या होता है, गॉड की अगर आप आ, उनका ध्यान करते हैं या जो भी आपके इष्ट होते हैं अगर आप उनका सुमिरन करते हैं तो वहाँ से आपको अच्छा लाभ देखने मिलता है। ईश्वरीय शक्ति या ईश्वर की कृपा का हाथ होता है। अब एक बात और नोटिस करना, यहाँ से अगर आप देखोगे तो कुछ रेखाएँ आपको इस तरीके से नज़र आ रही होंगी। ये ये क्या ऊपर की ओर अगर रेखाएं आएँ, साथ में ये जो भाग्य रेखा होती अगर हृदय रेखा तक इस तरीके से निकलती हुई, पहले इसको मैं बड़ी वाले बना देता हूँ, ये बृहस्पति की तरफ जाए तो अपनी ज़िंदगी में सेटिस्फाइड ज़रूर होंगे, अपने काम से, अपने प्रोफेशन से, पैसों से, हर चीज़ से लाइफ में सेटिस्फाइड ज़रूर हो जाएंगे। इसके बाद में कुछ रेखाएं आपको इस तरीके से नज़र आ रही होंगी। ये क्या बताती हैं, ये जब भी सूर्य क्षेत्र की तरफ जाएँ तो घर से दूर, घर से बाहर जाना चाहिए। इतनी सारी रेखाएँ तो घर में कमाने वाले भी कई सारे लोग होते हैं, या तो फिर इनकी जो वाइफ वगैरह होंगी वो भी इनके इसी मिशन में हेल्प करेंगी। तो अच्छी लाइन्स हैं, अपने लाइफ में आप मल्टीपल इनकम ऑफ सोर्स भी बना लोगे। अब एक बात और ध्यान देना, यहाँ पर एक आपको त्रिभुज का सिंबल नज़र आएगा हार्ट लाइन की सहायता से ही है। तो इन लोगों के पास में इंट्यूशन भी अच्छा होता है, इंट्यूशन कह लीजिए, सिक्स सेंस कह लीजिए, काफ़ी अच्छी रहती है। साथ में जो घटना पूर्व पूर्वानुमान जिसको बोलते हैं, जो पूर्व में होने वाली होती है, उसका भी अनुमान ऐसे लोगों को रहता है। अब एक बात और नोटिस कीजिएगा, यहाँ से अगर आप देखेंगे तो एक ये गर्डल ऑफ वीनस इनके हाथ में इस तरीके से बन रही है ये, तो इसको क्या बोलते हैं, गर्डल ऑफ वीनस बोलते हैं। ये क्या दिखाता है, ये दिखाता है कि अपने से ज़्यादा दूसरों के लिए लकी हैं। अगर मान लो अपने नोट्स किसी और को दे दें, किसी और को सवाल समझा दें, हो सकता है वो जा कर के एग्जाम में वही सवाल कर दे और इनसे वो चीज़ रह जाए, या इनकी बोली हुई बात दूसरों के लिए ज़्यादा फलित होगी, दूसरों को सलाह देंगे तो वो ज़्यादा कामयाब हो जाएगी। और क्या रहता है, जब जन्म लेते हैं तो माता पिता को भाग्य देते हैं, शादी करते हैं तो पत्नी को भाग्य देते हैं, बच्चे होते हैं तो बच्चों को भाग्य देते हैं। इनका जो फेथ होता है ना, अपने से ज़्यादा दूसरों के लिए काम करता है। यहाँ पे अगर आप देखोगे तो एक फ़िश का भी सिंबल बहुत अच्छा से आपको इस तरीके से बनता हुआ नजर आएगा। ये देखिए क्या बताता है, यहाँ पे अगर फिश बन जाए तो ओल्ड एज ऐसे लोगों की काफ़ी अच्छी जाती है, बुढ़ापे में इनको कोई दिक्कत नहीं होगा। अब अगर हम बृहस्पति की बात करें तो बृहस्पति में एक तो लाइन ऑफ एम्बिशन है, इतनी महत्वाकांक्षा की रेखा अगर बड़ी हो तो लाइफ में हर तरीके की इच्छा जरूर पूरी करवा देती है। साथ में महत्वाकांक्षी भी बहुत हैं। एक होते हैं देखो महत्वाकांक्षी होना, एक होते हैं महत्वाकांक्षी जिसमें माइंड लाइन से ही रेखा निकल जाए, यही महत्वाकांक्षा सबसे अच्छी होती है। ऐसे लोग कभी ज़िंदगी में खाली बैठते ही नहीं है। अगर मान लीजिए किसी भी चीज़ का दिमाग में आ गया तो जब तक वो चीज़ मिल नहीं जाती या कंप्लीट नहीं हो जाती तब तक उसी के लिए सोचते रहते हैं, उसी के लिए जद्दोजहद करते रहते हैं। इसीलिए यही वाली अगर आपको रेखा दिखे तो ऐसे लोग लाइफ में अपनी हाईली सक्सेसफुल होते हैं। जितने बड़े आप बिजनेसमैन देखेंगे, जितने बिलियनर देखेंगे, मिलियनर देखेंगे, करोड़पति देखेंगे, उनके हाथ में इस तरीके की लाइन आपको ज़रूर मिलेगी। यही जो लाइन होती है अकेले, ये बहुत इंसान को बॉटम से लेकर के टॉप लेवल की पोजीशन पे पहुंचा देती है। अब ये तो ये बात हो गई। यहाँ से दो रेखाएं इस तरीके से निकल रही हैं, इसका भी आपको मतलब पता होना चाहिए। ये एक फिश जैसा सिंबल अगर यहाँ पे बना देती है बृहस्पति पर, one of the fortunate sign. ऐसे लोग समाज में जैसे नेता वगैरह होते हैं उस तरीके का भी आगे जाकर लाइफ जीते हैं, जिसको नहीं हर तरीके से इज्जत मिलती है, सम्मान मिलता है। ये इसको दीप नहीं समझना है, दीप ऐसा नहीं होता, ठीक है ना। ये फिश का साइन है, क्लियर कट फिश का साइन है। यहाँ पे अगर आप देखोगे तो एक आपको स्क्वायर का साइन भी इस तरीके से नजर आ रहा होगा। ये क्लियर कट स्क्वायर है, ऊपर भी इस तरीके से एक स्क्वायर बन रही है। अगर आप टीचर बनोगे ना तो आप अपने बच्चों के फेवरेट टीचर बन जाओगे, ऐसे टीचर जिसको बच्चे पसंद करते हो, ठीक है। तो अगर आप टीचर का प्रोफेशन चूज़ करना चाहो या जो एजुकेशन सेक्टर में जाना चाहो, बृहस्पति आपका बहुत अच्छा है तो वहाँ पे भी आपको कामयाब जरूर कर देगा। यहाँ से अगर आप देखेंगे तो कई सारी सेलेमन रेखाएँ, तो ईमानदार हैं आप, इनके ऊपर भरोसा कर सकते हैं।
कुछ रेखाएं इस तरीके से छोटी छोटी ऊपर से नज़र आ रही हैं, तो ये प्रॉपर्टी से रिलेटेड इनको बेनिफिट देगा। देखो एक बात और याद रखना, और ये इनको क्या देगा, लाइफ में सेटिस्फैक्शन देगा। कुछ लोग होते हैं कमाते बहुत हैं लेकिन ज़िंदगी में अपनी सेटिस्फाइड नहीं होते हैं, तो इनको लाइफ में सेटिस्फैक्शन रहेगा कि जो इन्होंने किया है लाइफ में अच्छा किया है। यहाँ से देखेंगे तो एक आपको एपेक्स का साइन भी नजर आएगा। अब देखो ये साइन क्या बताता है, ये बताता है सिंपल सा इंडिकेशन ये यही देता है कि अपनी लाइफ में ये टाइम टू टाइम नॉलेज को अपडेट करेंगे, कहीं ना कहीं से कुछ ना कुछ सीखते रहेंगे, यूट्यूब से, फेसबुक से, कहीं ना कहीं से ऐसे लोग रेगुलर हमेशा अपडेट रहते हैं, सीखते रहते हैं। मंगल की अगर मैं बात करूँ तो मंगल का थोड़ा सा इनको उपाय करना चाहिए, अपने पास में एक लाल रंग का रुमाल रख लेना जिससे कि आपको ज़्यादा लाभ हो सके। अगर मैं यहाँ से मंगल की बात करूँ तो आपको कुछ रेखाएं इस तरीके से नज़र आ रही होंगी, तो इनको प्राकृतिक तौर पर पशु पक्षी जीव जंतु पेड़ पौधे इन सबसे ऑटोमेटिक लगाव है। और ये रेखाएं जो होती है ना, ये जो इतनी बड़ी बड़ी रेखाएं बन रही हैं, ये इन वाली लाइंस को रोकती हैं, इनको राहु लाइंस बोलते हैं। अगर आप अपने घर में एक्वेरियम रखना चाहो फिश का, उसका मेंटेनेंस ज़रूर होता है, तो मैं हर इंसान को नहीं सजेशन देता, लेकिन अगर आप रखते हैं तो वहाँ से लाभ होगा। या तो फिर एक डॉग पाल लीजिए, वहाँ से भी आपको अच्छा लाभ देखने को मिलेगा। अगर आप कुछ नहीं कर सकते हो मान लो, तो बस स्ट्रीट डॉग को कुछ ना कुछ खिलाते रहो, तो ये प्रॉब्लम आपका राहु का काफ़ी हद तक दूर हो जाएगा। ये वाला मंगल क्लियर है, कुछ छोटी छोटी रेखाएँ, कभी कभार इनको गुस्सा आएगा और अपनी बातें बोल भी पाएंगे सामने वाले को। यहाँ से अगर आप देखोगे तो हल्का सा इनके ऊपर मंगल का आपको प्रभाव भी लगेगा, तो ऐसे लोग हल्के से मांगलिक भी आप कह सकते हैं। अब बात करेंगे इनके शुक्र की। शुक्र अगर आप देखेंगे तो शुक्र पर इस तरीके से यहाँ पर से कोई रेखा नहीं, अच्छा होता है। ऐसे लोग क्या होता है लाइफ में दोनों चीज़ों को लेकर के चलते हैं, मटेरियलिस्टिक वर्ल्ड भी और साथ में वर्ल्डीनेस भी, दोनों ही चीज़ों को अच्छी तरीके से लेकर चलते हैं। लग्जरी की रेखाएं यहाँ पर काफ़ी सारी हैं, तो कोई ना कोई कला भी होगी, साथ में क्या होगा आपका जीवन लग्जरी में ही बीतेगा। जितना भी ऐशो आराम का सुख सुविधा का चीज़ होगा ना, वो सारा का सारा आपके पास में रहेगा। नीचे से अगर आप पाम देखोगे ना तो चौड़ी पाम है यहाँ पे, यानी कि स्त्री कारक दोनों ग्रह मजबूत हैं, तो शादी के बाद भी ऐसे लोगों का भाग्योदय अच्छा होता है। यहाँ पर से अगर एक बात मैं आपको बताऊँ, कई सारी रेखाएं इस तरीके से, तो अभी आपको जो डाटा एंड ऑपरेटिंग का एंट्री का जो जॉब मिल रहा है उसको ले लो, क्या होगा उसी में आप आगे बढ़ते चले जाओगे, क्योंकि आप क्रिएटिव हो। एक बार बस आपको मंच मिल पाए, बैठने की जगह मिल पाए, उसके बाद आप अपनी जगह ऑटोमेटिक बना लोगे। यहाँ से ये जो इतना लंबा मंगल रेखा रहा, इसे देखकर मुझे काफ़ी खुशी हुई, तो लाइफ लॉन्ग आपका किसी न किसी का साथ भी आपकी ज़िंदगी में बना रहेगा। <coughs> चंद्रमा की अगर अब मैं बात करूँ, सॉरी, तो चंद्रमा पे अगर आप देखेंगे तो ये चंद्रमा अच्छा है, यहाँ पर कोई रेखा ना होना ये सबसे अच्छा होता है। इनकी थिंकिंग क्रिस्टल क्लियर रहेगी, कभी भी ये किसी का बुरा नहीं चाहेंगे, साथ में माता से इनका इमोशनल कनेक्शन रहेगा। अब अगर हम हृदय रेखा का बात करें मुख्य रेखाओं में, तो हृदय रेखा इनका डिस्टर्ब है। ध्यान देना कैसे डिस्टर्ब है, आपके मन में तुरंत प्रश्न आना चाहिए। ये एक आप ये रेखा देखो, एक आप यहाँ पर की रेखा देखो, ये स्मूथ है, सिंपल जा रही है, ठीक है। या भाग्य रेखा देख लीजिए, चलिए ये सिंपल जा रही है, इसमें कोई दिक्कत परेशानी नहीं, बिल्कुल सीधे जा रही है। इनकी इसमें परेशानी क्या है, आपके मन में प्रश्न ये आना चाहिए कि आपने परेशानी बोला तो परेशानी क्या है। परेशानी ये है कि इसमें दीप के निशान इस तरीके से बन रहे हैं। मैं हटा देता हूँ, फिर आपको अच्छे से समझाते हैं। यहाँ पे देखेंगे तो आपको दीप के निशान दिखेंगे। दीप के निशान होते हैं तो ऐसे लोगों को लाइफ में इमोशनल सेटबैक मिलता है। साथ में शादी करते वक्त ध्यान रखना, लड़की के बारे में अच्छी तरीके से पता कर लेना और उसकी माता जी के बारे में पता कर लेना, लड़की कैसी है, क्या करती है और माता जी कैसी हैं, स्पेशली आसपास के लोगों से, ठीक है ना। तो वहाँ से आपको प्रॉब्लम नहीं होगा। हृदय रेखा लंबा है इनका, इमोशनल हैं और साथ में आप लोगों की हेल्प ज़रूर करोगे। यहाँ से अगर मैं आपको बताऊँ तो कुछ रेखाएं नीचे आ रही हैं। नीचे जब भी रेखाएं आती हैं तो इमोशनल सेटबैक भी दिलवाती हैं, तो ये लग, दिखाता है बिल्कुल, या तो एक आध बार इमोशनल कनेक्शन होकर टूट जाता है, किसी को पसंद करते होते हैं लेकिन शादी तक बात नहीं पहुँच पाती, एक तरफा प्यार भी जिसको बोलते हैं, या तो फिर ऐसे लोगों को प्रेम में तो एक बार इनका होगा ही, साथ में एक बार ये भी दिखाता है कि लाइफ में किसी के लिए कितना भी अच्छा करें मानेगा नहीं कोई। ये जो रेखाएं होती हैं ना इमोशनल सेटबैक्स दिलाती रहती हैं और हृदय रेखा पर दीप हैं। इसके लिए बस आप सुबह उठ कर के योगा कीजिए। योगा अगर आप करते हैं तो वहाँ से आपको लाभ होगा, आपकी ये जो हृदय रेखा है इसको बल मिलेगा। इससे ये जो प्रॉब्लम है दीप की ये उतना ज़्यादा क्रिएट नहीं करेंगे। वरना क्या होता है फोर्टी फाइव के बाद में ज़्यादातर ऐसे लोगों को हाईली देखा जाता है। अगर फैमिली में किसी को ब्लड प्रेशर का प्रॉब्लम है, मधुमेह का प्रॉब्लम है, तो इन लोगों को वो प्रॉब्लम होने की रहती है कि इन लोगों को प्रॉब्लम हो जाए। अगर हम माइंड लाइन का बात करें तो माइंड लाइन में इतना रेखा डिस्टर्ब है ये। अब आपके मन में प्रश्न आना चाहिए कैसे डिस्टर्ब, मैं कह रहा हूँ। एक आप ये रेखा देखो, ये सिंपल सी आगे बढ़ रही है, ठीक है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पे देखेंगे तो ये कई सारे ऐसे ऐसे खुरदुरी सी हो गई, कई सारी बहुत मोटी भी है। यहाँ पे देखेंगे इसकी थिकनेस मोटी है, साथ में आप खुद देखो इस तरीके से आपको डिस्टर्ब भी दिखेगा ये रेखा। तो इनका बचपन बहुत अच्छा नहीं गया, या तो ये बीमार रहते थे, या तो क्या होता था सिचुएशन कि इनका टीन एज, जब अन्य बच्चे खेलते हैं तो ये उस वक्त खेल भी नहीं पा रहे होंगे। क्यों नहीं खेल पा रहे होंगे? क्योंकि बहुत सारी चीज़ें होती है अपने माता पिता से नहीं कहते होंगे, जो खिलौने हों या घर की जो प्रॉब्लम्स होती हैं उनको ये लोग समझते हैं, तो उस हिसाब से आप देख सकते हैं। अभी इनका आयु जो है 26 के आसपास में है, तो 26 के आसपास में ही यहाँ पर आपको एक डॉट का साइन मिलेगा। तो अभी इन्होंने बताया था कि मानसिक कष्ट है इनको, तो यहाँ पे कभी भी डॉट का साइन आ जाए, अचानक से छिद्र आ जाए, डॉट का साइन आ जाए, तो एक क्लियर वर्तमान समय को दिखाता है। जैसे ही आपका सत्ताईसवां साल लगेगा और उनतीसवें साल से यहाँ से एक छोटा सा रेखा भी ऊपर जा रहा है, तो हो सकता है आप किसी न किसी का काम भी अपना शुरू कर दें। माइंड लाइन से कभी भी कोई भी लाइन ऊपर जाए तो कोई ना कोई काम ऐसे लोग शुरू कर देते हैं या अच्छी जगह पर पहुँच जाते हैं। उसके बाद में प्रॉब्लम कहाँ पर है, उसके बाद में प्रॉब्लम यहाँ पर आएगा। जैसे ही इनका आयु आएगा थर्टी टू के आसपास में, थर्टी टू के अगर आसपास में अगर देखोगे तो अचानक से मोटी सी हो गई है, कलर देखिए खुरदुरी हो गई है। तो जो दो साल रहेगा लगभग थर्टी फोर तक, वहाँ तक, उसके बाद में ये रेखा क्लियर है, उसके बाद में इस तरीके से आ रही है। तो अपकमिंग टाइम आपका गुड रहेगा। और इसके लिए क्या करना है आपको, यहाँ पे जो डॉट बन रही है, सुबह उठ कर के बीस मिनट मेडिटेशन आप करेंगे और शाम के टाइम में आप ओम का उच्चारण करेंगे, जिससे कि ये जो प्रॉब्लम्स हैं आपकी दूर हो जाएँ। माइंड लाइन अच्छा है इनका, तो पुरानी से पुरानी बातें इनको याद रहेंगी। अब अगर हम इनकी जीवन रेखा की बात करें तो इन्होंने जो जॉब का पूछा हुआ था कि कब लगेगी, तो हम अब आपको हम वहाँ से ये बता देते हैं। सबसे पहले तो जीवन रेखा की लेंथ अच्छी है, तो हेल्दी लाइफ लीड करेंगे, बहुत ज़्यादा बीमारी नहीं पड़ेंगे। अभी जो इनकी 26 की आयु चल रही है, एक तो ऑफशूट ये है, उसी के नीचे से ये, उसी के नीचे से फिर ये, फिर ये और फिर ये, इसके इस तरीके से तो जॉब आपको मिल जाएगा। उसके बाद में जॉब में या तो एक बार मिलते ही प्रमोशन होने लगेगा अच्छा खासा, या तो आप अपनी लाइफ में उन्हीं पैसों से कुछ ना कुछ पैरेलली करते रहोगे, जॉब आपको आसानी से मिल जाएगा। इतना सारा अगर लाइन्स हो, छोटा छोटा रेखाएं हो, तो ऐसे लोगों को जॉब तुरंत मिल जाता है। जॉब एक जॉब छोड़ा नहीं दूसरा जॉब मिल गया, इस तरीके से आप समझ सकते हैं। तो जॉब आपका इसी उम्र में ही लिखता है, लगभग आप कह लीजिए सत्ताईस के आसपास में दिखाई देता है ये।
उसके बाद में अट्ठाईस, उसके बाद में तीस कह लीजिए आप, फिर इकतीस, चौंतीस, छत्तीस, ये सारे के सारे आपके जो होंगे क्लियर उम्र दिखाई देती है यहाँ से प्रमोशंस के। उसके बाद में इनकी जीवन रेखा अच्छी है, यहाँ पे कोई दीप का साइन नहीं है और ये टूटी हुई नहीं है। अब एक बात और नोटिस कीजिएगा, जीवन रेखा से कभी भी छोटा सा रेखा भाग्य रेखा में टच हो जाए तो उसको ब्रिज बोलते हैं। तो ऐसे लोग ज़िंदगी में अपने धन बहुत अच्छा कमाते हैं। क्यों ऐसा मैंने कहा? क्योंकि जो धन की तिजोरी है जो इसी ब्रिज की सहायता से कंप्लीट है ये, तो इंटरनल पोजीशन इनकी सॉलिड रहेगी, बैंक बैलेंस अच्छा बना पाएंगे। अब बात करेंगे इनकी भाग्य रेखा की कि इनकी भाग्य रेखा में क्या बताती है। भाग्य रेखा अगर आप देखोगे ना तो ऐसे इनकी भाग्य रेखा जा रही है, अच्छी भाग्य रेखा है, एक रेखा इसमें से जा रही है। यहाँ पर एक फिश का बड़ा सा दीप का साइन है। तो जब ये ज़िंदगी में अपनी राइज करेंगे ना तो दस बीस लेवल का जंप इनको अचानक से मिल जाता है। कोई जैसे कुछ लोगों को नहीं होता अचानक से जंप मिल गया तो लाखों में कमाने लगे, तो वो ये बिल्कुल फॉर्चुनेट साइन होता है, one of the fortunate sign, अच्छा साइन है ये। भाग्य रेखा बिल्कुल पतली सी है, महीन सी, ऐसी ही चाहिए होती है। तो सरकारी क्षेत्र आपके लिए बड़ी बात नहीं, सरकारी क्षेत्र से भी आप अच्छी जगहों पर जा सकते हैं। अब अगर हम यहाँ से इनका देखें तो एक आप रेखा इस तरीके से देख रहे होंगे, अच्छी रेखा है। आप बिजनेस करना चाहो तो बिजनेस के भी रास्ते आपके लिए खुले हैं। ये कोऑर्डिनेट भी कंप्लीट है, तो ज़िंदगी में आप पैसा बहुत अच्छा बना पाएंगे। कि इस तरीके से आपका प्रश्न भी था। दूसरा, इसी में से एक रेखा और जा रही है, ये ये क्या बताता है, इसने क्या किया है, ये वाली जो ट्रायंगल स्क्वायर का यहाँ पर ट्रायंगल के अंदर साइन बना दिया है, फॉर्चुनेट साइन है, आपको पैतृक संपत्ति भी मिलेगी। अब थोड़ा सा हम इनके उल्टे हाथ की बात करेंगे। अगर अब हम इनका उल्टा हाथ देखें तो सबसे पहले बुध क्षेत्र से शुरू करेंगे। तो बुध पे कुछ रेखाएं इस तरीके से हैं, तो कभी भी अपने काम में ढिलाई या लापरवाही मत कीजिएगा, उससे आपको नुकसान होगा। सूर्य की अगर मैं बात करूं तो सूर्य पर से एक रेखा ये है और अनदर रेखा इस तरीके से आपको जाती हुई दिखाई दे रही होगी। ये इसको दीप नहीं समझना, ये ओपन है, ठीक है ना, ये खुला हुआ है। तो ये दो रे, आपको रेखा जैसा ही ये फल देगा। ये क्या दिखाता है, ये दिखाता है कि आपको थोड़ा सा सूर्य का उपासना करना चाहिए, जिससे कि आपका कन्फ्यूज़न का जो प्रॉब्लम है वो दूर हो जाए। एक बात और नोटिस करना, यहाँ से गर्डल ऑफ वीनस फिर से अच्छा खासा देखने मिलेगा। तो अपने से ज़्यादा दूसरों के लिए आप लकी हो, दूसरों की हेल्प करेंगे तो आपको वहाँ से ज़्यादा लाभ देखने को मिलेगा। एक यहाँ पे फिश का सिंबल इस तरीके से बनता हुआ गर्डल ऑफ वीनस पर दिखेगा। तो जितने भी ज़िंदगी में इनके ऐशो आराम की चीज़ें हैं, सुख सुविधा के संसाधन हैं, वो इनको सारे के सारे इनकी ज़िंदगी में देखने के लिए ज़रूर मिलेंगे। सैटर्न पर ही बन रही है, तो ऐसे लोग लाइफ में राइज बहुत करते हैं। भाग्य रेखा देखेंगे तो यहाँ पर आकर के रुक गई है। ये भी दिखाता है कि इनका भाग्योदय होने में कसर है। ऐसे लोगों का भाग्योदय थर्टी फाइव की प्लस एज में होता है, वो भी मेहनत करने के बाद होता है थोड़ा सा, ठीक है। तो इस चीज़ के लिए आपको मेहनत करनी पड़ेगी। अब अगर यहाँ से आप देखोगे तो कई सारी रेखाएं आपको इस तरीके से नजर आ रही होंगी। तो ऐसे लोगों की बोली हुई बात भी सच हो जाती है। ASTROLOGY, PALMISTRY, इन सब में भी इंटरेस्ट रहती है। यहाँ से देखेंगे तो एक स्क्वायर का साइन आपको अगेन यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। टीचर्स स्क्वायर इसको बोलते हैं। ऐसे लोग टीचर भी बनना चाहें तो बहुत अच्छे टीचर आप बन सकते हो लाइफ में। सैलमन रेखा यहाँ पर भी है और लाइन ऑफ एम्बिशंस कई सारी हैं। तो ये दिखाती हैं कि महत्वाकांक्षा रहेगी, अपने से बढ़कर के दूसरों की भी हेल्प कर पाएंगे। एपेक्स का भी साइन आपको क्लियर कट नजर आएगा। इसके लिए क्या होता है, टाइम टू टाइम नॉलेज को अपडेट करते हैं, कुछ ना कुछ नया सीखते हैं, कार्य क्षेत्र में भी कुछ नया करते हैं। मंगल यहाँ पर से थोड़ा कमज़ोर दिख रहा है। गुड़ का सेवन करना है, खाना खाने के बाद जो मीठा गुड़ होता है उसका सेवन कीजिएगा और एक लाल रंग का रुमाल रख लीजिएगा, यूज़ नहीं करना, गंदा नहीं होना चाहिए वो, उससे आपको लाभ होगा।
बाहरी मंगल की बात करें तो एक क्रॉस का साइन है, तो ये कभी कभार कोर्ट केस कचहरी किसी न किसी चक्कर में या तो आपको लगवा देगा या तो फिर आपके घर में किसी न किसी को कोर्ट केस कचहरी का चक्कर लगवा देता है। साथ में कुछ रेखा इस तरीके से, तो घर में किसी न किसी स्त्री का स्वभाव ऐसे लोगों के गुस्सैल होता है, क्रोधी टाइप की होती हैं। यहाँ से अगर आप देखेंगे तो राहु रेखाओं की वार है, तो इसके लिए क्या करना चाहिए आपको, डॉग्स को कुछ ना कुछ खिलाना चाहिए जिससे कि आपको ज़्यादा लाभ हो सके। शुक्र की अगर मैं बात करूँ तो सबसे अच्छी बात इनके शुक्र में क्या है, कई सारी रेखाएं इस तरीके से ऊपर की ओर जा रही हैं ये, तो ये बहुत क्रिएटिव होते हैं। साथ में इनको अपॉर्चुनिटीज़ इनकी लाइफ में बहुत सारे मिलेंगे, ढेर सारे अपॉर्चुनिटीज़। इनको रोस्ट से रोस्ट सिचुएशन में डाल दो, वहाँ से भी कुछ ना कुछ अच्छा करके जरूर दिखा देंगे। शुक्र अच्छा है तो किसी फीमेल के अगर आप फ्रेंडशिप करते हैं उससे तो लाभ होता है, या तो फिर शादी करने के बाद में ज़्यादा जो होता है भाग्योदय अच्छे तरीके से काम करता है। चंद्रमा अगेन क्लियर है, तो ऐसे लोगों के यही वाला चंद्रमा अच्छा होता है, तो जल्दी से विचार आ जाता है दिमाग में, साथ में कभी किसी का बुरा नहीं सोचते। ऐसा ही चंद्रमा चाहिए होता है जिसका अपने माइंड पे कंट्रोल है, वो इंसान आगे काफ़ी हद तक आगे चले जाते हैं, तो इसीलिए ऐसा ही चंद्रमा हमें चाहिए होता है। अब अगर हम इनकी मुख्य रेखाओं की बात करें तो एक रेखा, इसको मैं निगेटिव रेखा कहता हूँ, इधर की ओर कभी भी हृदय रेखा से ऐसे जाए और यहाँ पर दीप का भी साइन बन जाए तो ये दिखाता है एक बार या तो फिर शादी होते होते टूट जाता है, या तो फिर एक बार लव लाइफ में धोखा मिले, या ये कह लीजिए एक तरफा प्रेम होकर अगर आपका टूट चुका हो तो वो आपका लिए ज़्यादा बेहतर है। इसके बाद में ये क्या काम कराता है, माइंड लाइन पे आ रहा तो वक्त के अनुसार कुछ आसपास के एलिमेंट्स ऐसे होते हैं जिसकी वजह से इंसान चिड़चिड़ा हो जाता है, गुस्सैल हो जाता है। हृदय रेखा की बात करें तो आपको बस छोटे छोटे यहाँ पर दो दीप नजर आएंगे, उसके बाद में एक यहाँ पर बन रहा है इस तरीके से, इसके बाद में कोई नहीं है। तो हार्ट से रिलेटेड यहाँ पर से तो नहीं लगता कोई बड़ा डिसीज़ होगा, लेकिन फिर भी एक्सरसाइज करते रहिएगा जिससे कि आपको लाभ हो सके। यहाँ से अगर आप देखोगे तो फोर्क हो गया है, इसको विष्णु तिलक का सिंबल बोलते हैं। तो काम ऐसे लोगों के लेट जरूर होते हैं, लेकिन एटलीस्ट इन लोगों के काम कंप्लीट हो जाते हैं। माइंड लाइन की बात करें तो माइंड लाइन में आपको जंजीर दिखेगी ऐसे ऐसे, तो ये क्या दिखाती है, ये अपने लाइफ में मेंटल प्रेशर ज़्यादा लेते हैं। ऐसे रेखा जा रही है इस तरीके से आपको कुछ जंजीर दिखेगी। मैं अगर जूम कर दूं तो आप इसको आसानी से देख पाओगे। ऐसा मैंने क्यों कहा कि जंजीर है, समझना। एक भाग्य रेखा ये देखो, इसमें क्या आपको मैं जूम कर देता हूँ, जैसा माइंड लाइन है क्या ऐसा भाग्य रेखा है, नहीं दिखेगा। तो इसीलिए मेंटल प्रेशर मत लीजिए। 20 मिनट इसीलिए मैंने आपको मेडिटेशन बोला है, ये करना ही करना है आपको, लाइफ लॉन्ग करना है डेली, इसमें गैप मत कीजिएगा। और ओम का उच्चारण भी आपको करना है, वहीं से आपको ज़्यादा लाभ होगा। माइंड लाइन में वैसे कोई प्रॉब्लम नहीं है, बस इस तरीके की जब रेखा होती है ना तो ऐसे लोगों को काम का प्रेशर ज़्यादा महसूस होता है। governmentjob वाली माइंड लाइन ऐसी ही होती है, साथ में बिजनेस वाली भी माइंड लाइन ऐसी ही होती है। नीचे की ओर झुक रही है तो काल्पनिक भी होते हैं थोड़े से, कल्पना और इमेजिनेशन पावर भी अच्छा रहता है। जीवन रेखा की अगर मैं इनके बात करूं तो जीवन रेखा अगर आप देखोगे तो ये इस तरीके से चल रही है, थोड़ा सा यहाँ के बाद से इसमें ज़्यादा स्मूथनेस है। तो लगभग अगर हम देख लें तो लगभग 40 के बाद, 40 की जो प्लस आयु होगी वहाँ से इनका ज़िंदगी काफ़ी अच्छा हो जाएगा। क्यों? बिल्कुल फाइन है, जैसे नहीं होता सारी रिलैक्स हो गए, जितने पैसे कमाने थे कमा लिए, या इनकम के इतने सोर्स जनरेट कर दिए कि अपने आप अब पैसा आ रहा है। लेकिन उससे पहले ये एक तो ऑफशूट ये, अनदर ऑफशूट ये, उसके बाद में एक ऑफशूट ये। तो ये वाला जो ऑफशूट है अभी आपका जो 26 के आसपास में चल रहा है वहीं पर है। ये वाला जो आएगा 28 के आसपास में, ये वाला जो आ जाएगा लगभग आप इकतीस के आसपास में कह सकते हैं। तो अभी जो आपकी टाइम चल रही है अच्छी ही टाइम है, थोड़ा एक्सरसाइज करते रहिएगा जिससे कि आपकी जीवन रेखा में बल मिले। भाग्य रेखा की अगर मैं बात करूं तो भाग्य रेखा नीचे से आ रही है, तो ऐसे लोग बचपन में बुरे दिन भी देखते हैं, स्ट्रगल भी करते हैं और कम उम्र से पैसे कमाने लगते हैं। मुश्किल से सत्ताईस अट्ठाईस आप कह लीजिए, यहीं पर से ये अपने लाइफ में पैसे कमाने लगेंगे। भाग्य रेखा जो अच्छी वाली चल रही है वो कब से है? वो लगभग बत्तीस साल से, यहाँ के बाद से ये बिल्कुल रॉकेट जैसी आगे बढ़ रही है। तो यहाँ के बाद से आप अपनी लाइफ में पैसे भी अच्छे बचा पाओगे। अब अगर आप यहाँ से देखेंगे तो कुछ रेखाएं यहाँ पे इन्फ्लुएंस कर रही हैं। इसके बाद में एक रेखा ये चली गई है और इसने धन का जो त्रिभुज होता है ये बड़ा वाला त्रिभुज कंप्लीट कर दिया। तो इनके पास में पैसे रहेंगे, बैंक बैलेंस इनका स्ट्रांग रहेगा। एक रेखा ऐसे जा रही है, ये कहीं पे पहुंच नहीं रही, बस इस तरीके से जा रही है ये, तो अभी इसका कोई मतलब नहीं है। एक बात और ऐड करेंगे, ये मेरा व्हाट्सअप नंबर है, अगर आप भी अपने पाम का एनालिसिस कराना चाहते हैं तो आप हमसे इस नंबर पे संपर्क कर सकते हैं। मेरी फ़ीस बहुत ज़्यादा नहीं, बहुत ही नॉमिनल फ़ीस है, तो आप हमसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। एक बार इनके फिंगरप्रिंट्स और देख लेते हैं। यहाँ पे देखेंगे तो शीप का निशान है, तो ऐसे लोगों को बचपन में स्ट्रगल करना पड़ता है, साथ में कुछ नेगेटिव रेखाएं, तो किए हुए काम का आपको क्रेडिट बहुत कम मिलेगा, या तो मिलेगा नहीं या तो बहुत कम मिलेगा। यहाँ पर से भी नेगेटिव साइन है, ये क्या बताता है? शीप का निशान है, ये दिखाता है आपका काम एक बार में नहीं होती, साथ में लोग ऐसे लोगों का फ़ायदा भी उठाते हैं। यहाँ पर भी अगर आप देखेंगे तो शीप का निशान है, तो कैरियर में या तो एक बार चेंजिंग होता है या तो फिर कह लीजिए एक जॉब छोड़कर दूसरे जॉब में भी ऐसे लोग जाते हैं। यहाँ पर भी अगर ये शीप का निशान इस तरीके से बन रही है, नज़र आ रही है, ये क्या दिखाती है? ये दिखाता है जुआ, सट्टा, शेयर मार्केट, इन सबसे दूर रहना। पॉजिटिव रेखाएं तो कोई नुकसान होगा तो आप उसकी भरपाई कर पाओगे। यहाँ पे इसी हाथ के फिंगरप्रिंट्स थे तो दूसरे हाथ के हैं नहीं यहाँ पे। अब इनके एक बार प्रश्न फिर से देख लेते हैं। क्या मैं सरकारी जॉब में बिल्कुल लग सकती है आपकी governmentjob, आपके हाथ में साइन अच्छे हैं, योग अच्छे हैं, आप दूसरों को मैनेज भी कर पाओगे, बिजनेस भी कर सकते हो। सरकारी नौकरी तो कुछ भी नहीं है, बिजनेस में जाते हैं तो वहाँ से भी लाभ होगा। अगर जॉब, हाँ, लेकिन जॉब के साथ में बिजनेस करो तो ज़्यादा अच्छा। अपने पैरों पे जब खड़े हो जाओगे तो चार पैसे खुद कमा के करोगे तो ज़्यादा बेट, बे, आपके लिए बेटर रहेगा। इसीलिए पहले जॉब का तैयारी करो, उसके बाद में बिजनेस में जाना। अगर जॉब लग सकती है तो कब तक? जो आपकी अभी आयु ही चल रही है अट्ठाईस तक आपका बहुत अच्छा योग है, जॉब आपको मिल जाना चाहिए। और मेरा एक जॉब होने की, हाँ जो आपने बताया हुआ है ना डाटा एंट्री का जॉब, ये मुझे याद है ऑपरेटर में, तो इसको ज्वाइन कर लो, मिलता है तो तुरंत ज्वाइन कर लीजिए। यहाँ इसमें भी हो सकता है आपका परमानेंट सीट हो जाए। और आगे मतलब फ्यूचर में क्या मैं अच्छा धन दौलत कमा पाऊँगा? बिल्कुल, आप अपनी दौलत में अपनी एक्सपेक्टेशन से ज़्यादा पैसा कमा पाओगे। उसके बाद में है अभी थोड़ा ज़्यादा मानसिक दबाव है, ये दिखता भी है। क्यों दिखता है? क्योंकि डॉट का साइन आता है ना तो मानसिक कष्ट होता है, इसीलिए तब तक के लिए मेडिटेशन करो, योगा करो। तो तब तक अपना ध्यान रखिए, मिलेंगे किसी नेक्स्ट वीडियो में। गॉड ब्लेस यू ऑल। जय हिंद दोस्तों। हम भी ईश्वर से प्रार्थना करेंगे कि इनकी जो भी प्रॉब्लम्स हैं ईश्वर दूर करे और इनका जीवन खुशियों से भर दे। और अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए। इतना प्रॉमिस जरूर करते हैं कि अगर आप मेरे वीडियोज़ ही देखते हो तो मैं हस्तरेखा देखना आपको सिखा दूंगा। गॉड ब्लेस यू ऑल। जय हिंद दोस्तों।